स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल maths with Ravilogy में। आज हम कक्षा 8 वसंत हिंदी चैप्टर नंबर 7 है, नाम है क्या निराश हुआ जाए, इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथ में दिखाते जाऊंगा जो बोर्ड परीक्षा में अक्सर पूछ लिए जाते हैं या पूछे गए हैं, तो उस हिसाब से हम पढ़ते हैं। चलिए पहला सवाल पढ़ लेते हैं। लेखक ने स्वीकार किया है कि लोगों ने उन्हें धोखा दिया है, फिर भी वह निराश नहीं है। आपके विचार से इस बात का क्या कारण हो सकता है, बताइए। इंपॉर्टेंट है। लेखक ने स्वीकार किया कि लोगों ने उन्हें धोखा भी दिया है, है ना, लेकिन फिर भी वह निराश नहीं है, क्योंकि लेखक का यह मानना है कि अगर उन लोगों उन लोगों ने धोखों को याद करेंगे, है ना, उन धोखों को जब वो याद करेंगे तो उनका मन परेशान से भर जाएगा और तब उनके लिए किसी पर विश्वास करना मुश्किल हो जाएगा। धोखा देने के किस्से बहुत है जब लोगों ने उनकी सहायता नहीं की, लेकिन कई लोगों ने उनकी बिना कारण भी सहायता की है, जैसे बच्चों के लिए, अन्य बस के लिए बस कंडक्टर का दूध लाना, है ना, टिकट बाबू का लेखक को बचे हुए पैसे वापस देना आदि। तो इनसे उन्हें भरोसा है कि लोगों में मनुष्यता और आपसी प्रेम अभी भी जिंदा है, इसलिए वो इन चीज़ों को वापस याद नहीं करना चाहते हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका, दोषों का पर्दाफाश करना कब बुरा रूप ले सकता है? तो जब हम किसी व्यक्ति के दोषों का पर्दाफाश करते हैं तो कई बार व्यक्ति क्रोधित होकर बदला निकालने के प्रयास में हमें हानि पहुंचा सकता है। तो ऐसे में दोषों का पर्दाफाश करना बुरा भी हो सकता है, इसलिए हमें किसी के जो दोष वगैरह पे ज़्यादा यूँ करना नहीं चाहिए। अगर उसको सुधरना होगा तो खुद सुधर जाएगा, वो उसको भी महसूस हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है कि आजकल के बहुत से समाचार पत्र या समाचार चैनल दोषों का पर्दाफाश कर रहे हैं, इस प्रकार के समाचारों और कार्यक्रम की सार्थकता पर तर्क दीजिए अपना। तो लोगों के गलत कर्मों पर पर्दाफाश करना जरूरी है। समाज में किसी को भी किसी भी तरह की हानि न पहुंचे, इसलिए यह फायदेमंद है। इसके लिए लोग समय रहते सतर्क और सावधान हो जाते हैं ताकि उनको पता चल जाता है कि फलाना आदमी कैसा है ना। चौथा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित के संभावित परिणाम क्या क्या हो सकते हैं, आपस में चर्चा कीजिए। जैसे ईमानदारी को मूर्खता का पर्याय समझा जाने लगा है, परिणाम भ्रष्टाचार बढ़ेगा इस प्रकार से। तो पहला है इसका कि सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों के लिए हिस्से में पड़ी है। तो आंसर लिखना है कि सच्चाई केवल भीरू और बेबस लोगों को हिस्से में पड़ी है, यह स्वेच्छाकारी स्वेच्छाचारिता बढ़ेगी, लोगों का सच्चाई पर विश्वास उठ जाएगा। बेईमान और कपटी लोगों को आगे बढ़ते देख मेहनती और सच्चे ईमानदार लोगों का श्रम और प्रयास से विश्वास उठ जाएगा। उनको लगने लगेगा कि यार अब प्रयास हमें बंद ही कर देना चाहिए, क्योंकि अपन तो आगे निकलने वाले हैं नहीं। लेकिन प्रयास हमेशा बढ़ाते रहने चाहिए, कम कभी नहीं करने चाहिए। दूसरा है झूठ और फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं। ऐसा मतलब अभी के समय में ऐसा ही हो रहा है, झूठ और फरेब का रोजगार करने वाले फल फूल रहे हैं, इसका कारण है भ्रष्टाचार।
जो लोग दिन रात मेहनत करके पैसा कमा रहे हैं वो आज बहुत ज़्यादा दुखी है, और जो छल कपट करके धनवान बने वो सबसे ज़्यादा मस्त है और सबसे ज़्यादा खुश वही दिखाई देते हैं। ये भ्रष्टाचार इससे ज़्यादा बढ़ेगा, ये भ्रष्टाचार का ही कारण है। तीसरा है इसका, हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है गुणी कम। तो हर आदमी दोषी अधिक दिख रहा है गुणी कम, इसमें अविश्वास और संदेह बढ़ रहा है, इसके कारण ऐसा हो रहा है। तो एक दूसरे के प्रति अविश्वास बढ़ेगा और सब एक दूसरे को शंका की नज़र से देखेंगे जो अभी हो रहा है फिलहाल अभी वाले समय में। पांचवा क्वेश्चन है कि लेखक ने लेख का शीर्षक क्या निराश हुआ जाए क्यों रखा, और क्या आप इससे भी बेहतर शीर्षक सुझा सकते हैं, तो आप बताइए। लेखक ने इस शीर्षक का नाम क्या निराश हो जाए इसलिए रखा, उचित रखा, क्योंकि समाज में नकारात्मकता और उनसे घटित घटनाओं के कारण उनके अंदर निराशा बढ़ जाती है, तो इनके कारण उन्होंने ऐसा रखा। परंतु लेखक ने हमें यह समझने की कोशिश कर रहे हैं, हम, हम यह समझने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ बुराइयों के कारण हमें साथ हुई और अच्छी सकारात्मक चीज़ों को कभी नहीं भूलना चाहिए, उनसे प्रेरित होना चाहिए और इसका बेहतर शीर्षक क्या हो सकता है और अपने हिसाब से सकारात्मक हुआ जाए, अपन सोचते हैं ऐसा, लेखक ने तो रख दिया इसका नाम। छठा क्वेश्चन है आपका कि क्या निराश हुआ जाए कि कोई विराम चिन्ह लगाने के लिए क्या कहा जाए को आप किस दिए गए चिन्हों में से कौन सा मतलब चिन्ह लगाएंगे, आप सुझाव दीजिए। तो क्या निराश हुआ जाए के प्रश्न चिन्ह लगा सकते हैं और क्या निराश हुआ जाए प्रश्न चिन्ह इस प्रकार से, ये प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है क्योंकि इस वाक्य में हमें से हमसे प्रश्न पूछा गया है, वह वाक्य के आगे क्या लिखा है, तो क्या शब्द मतलब प्रश्नवाचक का सब सूचक है ये। प्रत्येक प्रश्नवाचक वाक्य के आखिर में प्रश्नसूचक मतलब शुरू में क्या इस प्रकार से पूछा गया और अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह इस प्रकार से लगाना चाहिए। तो जीवन में बुराइयों और कठिनाइयों के बीच निराशा होने के बजाय सकारात्मकता और निश्चयात्मक रहना जरूरी है। सातवां क्वेश्चन है आपका, आदर्शों की बात करना तो बहुत आसान है पर उन पर चलना बहुत कठिन है, क्या आप इस बात से सहमत हैं? इंपॉर्टेंट है ना। तो आदर्शों की बात करना तो बहुत आसान है लेकिन उन पर चलना बहुत ज़्यादा कठिन है, इस कथन से हम सहमत हैं, क्योंकि जब हम जबकि जब आदर्शों के मार्ग पर चलते हैं तो बहुत ज़्यादा परेशानी आती है और चुनौतियों का सामना करना पड़ता है और सामाजिक विरोधियों का विरोधी तत्वों से डटकर हमें मुकाबला करना पड़ता है। तो इसलिए यह जो आप चल रहे हो वो डगर बहुत मुश्किल है, इसलिए हमें जिन आदर्शों पर चल रहे हैं तो उन पर हमें उनका डटकर मुकाबला करना चाहिए और हिम्मत के साथ आगे बढ़ना चाहिए। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पर आपके लिए सारी क्लास की वीडियो पड़ी हुई है। मिलते हैं हम अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखेंगे। जय हिंद।